दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल ratinfoways में। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ Ananya Express ट्रेन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। दोस्तों, ये ट्रेन कोलकाता से Udaipur City तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है बारह तीन सौ पंद्रह। ये ट्रेन सैंतीस घंटे पैंतीस मिनट में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो ये ट्रेन कवर करती है वो है बारह सौ इक्यालीस किलोमीटर और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है छप्पन किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन बाईस स्टेशन हैं। ये ट्रेन हफ्ते में सिर्फ एक ही दिन चलती है, बृहस्पतिवार के दिन। अब बात करते हैं दोस्तों इसके टिकट की। इसमें first AC, second AC, third AC, sleeper class, unreserved general डिब्बे अवेलेबल हैं। फर्स्ट एसी का किराया है पाँच हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये, सेकंड एसी का किराया है दो हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये, third ac का किराया है दो हज़ार तीस रुपये, sleeper क्लास का किराया है सात सौ सत्तर रुपये, अनरिजर्व्ड जनरल डिब्बे का किराया है चार सौ उनतालीस रुपये। दोस्तों, एक बार फिर भी आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर इसका टिकट किराया जरूर कंफर्म कर लें। अब बात करते हैं इसके टाइम टेबल और इसके स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन कोलकाता से हर बृहस्पतिवार को दोपहर के एक बजकर दस मिनट पर तीन नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। अगला इसका स्टेशन आता है बर्धमान जंक्शन, जहां पर यह दोपहर के दो बजकर उनतालीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहां पर दो मिनट का स्टॉप है। इसका अगला स्टेशन आता है आसनसोल जंक्शन, जहां पर ये बजकर दो मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है मधुपुर जंक्शन, जहां पर ये शाम के पाँच बजकर पाँच मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है जसडीह जंक्शन, जहां पर ये शाम के पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर दो मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है झाझा, जहां पर ये शाम के छः बजकर पचपन मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों पटना जंक्शन, जहां पर ये रात के नौ बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है और दस मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, जहां पर ये रात के एक बजकर सैंतालीस मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर पंद्रह मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है प्रयागराज जंक्शन, जहां पर ये सुबह के चार बजकर नौ मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर दस मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है कानपुर सेंट्रल, जहां पर ये सुबह के छः बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है टुंडला जंक्शन, जहां पर ये सुबह के नौ बजकर चालीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है आगरा फोर्ट, जहां पर ये सुबह के दस बजकर पच्चीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है सिवाई माधोपुर जंक्शन, जहां पर ये ये ट्रेन तीन बजकर पाँच मिनट पर दोपहर में पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है जयपुर जंक्शन, जहां पर ये शाम के पाँच बजकर तीस मिनट पर पहुंचती है और यहां पर इसका पंद्रह मिनट का स्टॉप है। अगला इसका स्टेशन आता है अजमेर जंक्शन, जहां पर ये रात के आठ बजकर बीस मिनट पर पहुंचती है और दस मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है नसीराबाद नसीराबाद, जहां पर ये रात के आठ बजकर बावन मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है विजयनगर, जहां पर ये रात के नौ बजकर छत्तीस मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है भीलवाड़ा, जहां पर ये रात के दस बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है और पाँच मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों चित्तौड़गढ़ जंक्शन, जहां पर ये रात के ग्यारह बजकर पचास मिनट पर पहुंचती है और इसका यहाँ पर तीस मिनट का स्टॉप है। इसका अगला स्टेशन आता है मावली जंक्शन, जहाँ पर ये रात के एक बजकर छब्बीस मिनट पर पहुँचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। सेकेंड लास्ट इसका स्टेशन आता है राणा प्रताप नगर, जहाँ पर ये रात के दो बजकर चौदह मिनट पर पहुंचती है और दो मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। आखिरी इसका स्टेशन आता है Udaipur City, जहां पर ये रात के दो बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुंचती है और एक नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद दोस्तों।